खेल मंत्री ने पंचकूला में छियालीसवीं ऑल इंडिया शहीद भगत सिंह ट्रॉफी का अनावरण किया। जिला खेल अधिकारी नीलकमल ने बुधवार को एक बजे बताया कि हरियाणा के खेल एवं युवा मामले मंत्री गौरव गौतम ने पंचकूला में Haryana sports welfare association and cricket federation of Haryana द्वारा आयोजित छियालीसवीं ऑल इंडिया शहीद भगत सिंह ट्रॉफी अनावरण समारोह पर पत्रकार वार्ता में कहा कि हरियाणा के खिलाड़ियों ने ओलंपिक विश्व चैंपियनशिप व एशियन खेलों में पदक जीतकर देश में ही नहीं, दुनिया में प्रतिभा का डंका बजाया है। उन्होंने कहा कि हमारे खिलाड़ी किसी भी प्रतियोगिता में पदक लेने से नहीं चूकते, चाहे वह किसी भी आयु वर्ग में हो। खेल मंत्री ने कहा कि हरियाणा स्पोर्ट्स वेलफेयर एसोसिएशन के तत्वावधान में आयोजित यह क्रिकेट प्रतियोगिता हर वर्ष पंचकूला से सेक्टर तीन से ताऊ देवीलाल खेल परिसर में आयोजित की जाती है। इस प्रतियोगिता में भारत के विभिन्न राज्यों में ग्रामीण क्रिकेट टीमें शिरकत करती हैं। उन्होंने कहा कि शहीद आजम भगत सिंह का नाम न केवल भारत ही नहीं, बल्कि अन्य देशों में भी याद रखा जाता है। भगत सिंह का नाम युवा पीढ़ी के लिए एक प्रेरणा स्रोत है। उन्होंने कहा कि वे देशभक्ति की एक मिसाल हैं और यही कारण है कि आज भी देश में उनका नाम से न केवल खेल प्रतियोगिताएं बल्कि अनेक सामाजिक संस्थाएं कार्य कर रही हैं, ताकि युवा पीढ़ी को उनके बलिदान के बारे में जानकारी मिलती रहे। कार्यक्रम में पूर्व विधानसभा अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता ने कहा कि स्पोर्ट्स प्रमोशन सोसाइटी के माध्यम से खेलों से जुड़े हुए हैं और राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिताएं करवाने का अवसर देकर ग्रामीण खेलों को बढ़ावा दिया है। इस खेल के सफल आयोजन की कामना करते हैं। वहीं वाइस चेयरमैन रंजीता मेहता ने भी कार्यक्रम को संबोधित किया। यहाँ पर जिला खेल अधिकारी नीलकमल, संदीप अरोड़ा, तकनीकी सचिव वनीत चावला, वीरेंद्र चोपड़ा, महासचिव अमरजीत ओम प्रकाश देवीनगर, युवा मोर्चा अध्यक्ष योगेंद्र शर्मा, हरेंद्र मलिक सहित कई वरिष्ठ पदाधिकारीगण और गणमान्य लोग मौजूद रहे।